हेलो, आप दवाव वार्फरिंट शुरू करने वाले हैं, जो के आपके खोन की सेहत को बरकरार रखने और इसमें लोथड़े बनने से रोपने की सिलसले में एक आहम गदम है। वार्फरिंट के महफूज और मौसर तोर पर इस्तेमाल की खातिर हम आपको 10 मुफीद तजावीज के साथ मदद देने आए हैं। रोजाना एक ही वक्त पर वार्फरिंट लें ताकि अगर आपकी कोई खोराक रह जाए तो याद आने पर आप वो ले लें, मगर कभी भी एक दिन में एक से ज़्यादा खोराक ना लें। आप वार्फरिंट खाने के साथ या उसके बगएर भी ले सकते हैं। ताहम अगर इससे आपका मैदा खराब होता है तो इसे खाने के साथ लें। सबस पत्तों वाली सबजियां एतदाल में खाकर और अपनी घिजा में बड़ी तबदीलियां लाने से गुरेज करके अपना विटमिन के मुस्तहकम रखें। आई एन आर टेस्ट यकीनी बनाते हैं कि आप दवा की दरुस्त खौराक ले रहे हैं। अप्तिदा में हफ़ते में एक से दो मरतबा आई एन आर की जाच करें। फिर हर महीने जाच करें। और हमेशा याद से अपनी अपॉइंट्मेंट्मेंट्स पर जाएं। हस्पताल के अपने हर विजट के मौके पर अपने निगेदाश्टे सेहत के फराहम कुनिंदगान को बताएं कि आप वार्फरिन ले रहे हैं। अपने डॉक्टर के मशवरे के बगएर नई अद्वियात इस्तेमाल ना करें। कभी भी अपने डॉक्टर के मशवरे के बगएर वार्फरिन लेना बन ना करें। खून निकलने के खतरे को कम करने की खातर नर्म रेशों वाला टुट ब्रश और इलेक्ट्रिक रेजर इस्तेमाल करें। अगर आप हामिला हो तो फॉरन अपने डॉक्टर से बशवरा करें। अगर आपके किसी बड़े कर्ट या किसी छोटे कर्ट से खून बह रहा हो जोके 10 मिनट में ना रुके तो फॉरी तोर पर हस्पताल से इलाज हासिल करें। बराहि कर्म अपनी सेहत के मुतलिक किसी भी किसम के सवलात के लिए हम से राबिता करें। हम आपकी मौाविनत की खातर मौजूद हैं।